हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी French Fries जो हम यहाँ पर इंस्टेंटली पैकेट यूज़ करने वाले हैं। ये देखिए कितना क्रिस्पी बना हुआ है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए देखिए यहाँ पर मैंने ये रेडीमेड पैकेट यूज़ किए हैं। इसे बहुत ही झटपट बन जाता है। यहाँ पर हम इसे फ्रीज़र में स्टोर करते हैं तो ये काफ़ी दिनों तक अच्छा रहता है। तो ये जैसा हमने फ्रीज़र में से निकाली है वैसे इसे डीप फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर तेल अच्छी तरीके से गर्म होना चाहिए और इसे हम फास्ट फ्लेम पर ही करेंगे। तो एक से डेढ़ मिनट में ये बहुत ही अच्छी और क्रिस्पी French Fries रेडी हो जाते हैं। इसके अंदर बहुत सारे वैरायटी आती है, आपको जैसे चाहिए आप वैसे परचेस कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैं इसे फास्ट फ्लेम पर अच्छी तरीके से क्रिस्पी होने तक कर लेते हैं। यहाँ पर हमें इसे ज़्यादा चलाना नहीं है, बस हल्का हल्का तेल में मिक्स करना है। तो ये देखिए एक मिनट बाद ये अच्छी तरीके से हो गए हैं और अभी हम इसे इस तरीके से छान कर निकाल लेते हैं। इस और इसे हम डायरेक्टली प्लेट में नहीं निकालेंगे। इस तरीके की जो नेट होती है, नेट की छन्नी आती है, उसमें निकालना है ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो ये देखिए क्रिस्पी और टेस्टी हमारा French Fries रेडी हो गया है। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thank you.